नमस्कर साथियो वा पुनार सभी का स्वागत है आप देख रहे हैं यंग इंडिया व्लोक्स और मैं आपका दोस्त देवधाकर दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बनारस शहर की जिसे वालानेसी शहर भी कहा जाता है और यहां शहर दुनिया का सबसे प्रा वान शिव से जी हां दोस्तो यहां पर विराज मांने 12 जोतिलिंगों में से एक काशी विशोनात का जोतिलिंग, तो आज किस वीडियो में हम आपको काशी विशोनात के बारे में बताने वाले हैं और मंदिर का संपूर्ण इतिहास और वो सभी फेक्ट आपके समक्ष रखने वाले हैं जिसमें बताया गया है कि किस प्रकार से मंदिर का निर्मान कार हुआ और किस प्रकार से मंदिर पर आक्रमन हुए और किस प्रकार मंदिर को तोड़ कर वहां पर मस्जिद बना दी गई उत्रप्त्रदेश के वारणेशिस हे गंगा नदी के किनारे इसति थे, काशी विष्वनात मंदिर में जोत्र लिंग की स्थापना पौराने कथाओं के मुताबिक बगवान शीव देवी पारवती से विवा करने के बाद केलाश परवत पर आकर रहने लगे थे वहीं देवी पारवती अपने पिता के गर पर रह रही थी जहां पर उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था देवी पारवरती ने एक दिन बगवान शंकर से उन्हें अपने गर ले जाने के लिए कहा बगवान शीव ने देवी पारवरती की यहां बात मान कर उन्हें काशी लेकर आये और यहां विश्वनाद जोतिलिंग के रूप में खुद को इस्तापित कर लिया इस मंदिर का उलेक, महावारत और उप निश्दों में भी मिलता है इस मंदिर का निर्मान किसने कराया इसके बारे में पुक्ता जानकारी नहीं है साल 1194 में मुहमत गुरी ने इस मंदिर को लूटने के बाद इसे तुड़वा दिया था इस मंदिर का निर्मान फीर से करवाय गया लेकिन जोनपूर के सुल्तन मौमोच शाह ने इसे दोबारा तुरवा दिया इत्यास कारों के मुताबित विशुनात मंदिर का जिन्नोदार अकबर के नो रतनों में से एक राजा टोडरमन ने कराया था उन्होंने साल 1585 में अकबर के आदेश पर नराने भट की मदस से इसका जिन्नोदार कराया था सन 1679 में ओरंगजेब ने एक फरमान जारी किया था जिसके बाद उसमें काशी विशुनात मंदिर को द्वस करके मस्जित का निर्मान कारी करवाने का आदेश दिया था वहीं कुछ इथियासकारों के मुताबित ग्यानवापी मस्जित को 14 सदी में जोनपूर के शर्कित सुल्तानों ने विशुनात मंदिर को तुड़वा कर बनवाया था लेकिन कई इथियासकार इस बाद से इनकार करते हैं हाला कि काशी विशुनात मंदी के वर्तमान ढाचे का निर्मान इंदोर की महरानी अलियाबै होलकर ने सन 1777 में करवाया था काशी विशुनात मंदी सुभा दो बज के 30 मिनिट पर खुलता है यहां प्रति दिन 5 बार भगवान शीव की आरती होती है पहली आरती सुभर 3 बजे और आखरी आरती राती 10 बच के 30 मिनिट पर होती है काशी यूशुनाद मंदिर कैसे पहुँचे वारानसी आप फ्लाइट से, ट्रेन से या बस और किसी अन्य साधन की मदस से पहुँच सकते हैं लेकिन अगर आप ट्रेन या बस से बनारस जा रहे हैं तो वहां से आटो या एब बेस्ट टेक्सी की मदस से मंदिर पहुँच सकते हैं वारानसी रेलो इस्टेशन से मंदरी की दूरी करीब साड़े चार किलोमेटर हैं बस सिस्टेशन से भी मंदरी की दूरी करीब इतने ही हैं अगर आप फ्लाइट से वारानसी पहुच रहें तो आपको लगब 25 किलोमेटर का सपर तरह करना पड़ेगा वारानसी परेटन इस्तल है इसलिए यहां ठहरने के लिए सस्ते होटल से लेकर महेंगे लोज भी मिल जाएंगे सुरक्षय व्यस्ताय को ज्यान में रखते हुए मंदिर परिसर में सेलफोन, केमरा, दातु की वस्तुए, सिगरेट और लाइटर आधी ले जाने की अनुमती नहीं है विश्वनाद मंदिर से जुड़े रोचक दत्य एसा माना जाता है कि वालानसी शहर भगवान शीव के त्रिशुल पर ठीका हुआ है काशी विश्वनाद मंदिर को सोने का मंदिर भी कहा जाता है मंदिर के गुबत को सोने का बनाया गया है जिसके लिए पंजाब के महराजा रंजिसी ने सोना दान दिया था एसी माननेता है कि पवित्र नदी गंगा में इसनान करने से और काशी विश्णाद मंदीर के दर्शन करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है मंदीर के गर्बगरब में मंडप और शिवलिंग है यह चांदी की चोकोर वेदी में इस्तापित है वही मंदीर परिसर में काल बेरो, गवान विश्णू और विरुपाक्ष गोरी के मंदीर भी है ऐसा माना जाता है कि जब प्रत्वी का निर्मान हुआ था तो सूरी की पहली किरण काशी पर ही पड़ी थी दोस्तों यहां ती काशी विशुनाद मंदी के बारे में जानकारिया उम्मेदे आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो के मजदम से आप चैनल पर नहीं आयो तो चैनल को सस्काइब जरू कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नहीं रोचक जानकारी के साथ तब तक के लिए हमार साथ बने रहिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में जैहिन